ये चुनाव होना नहीं था लेकिन हमारे जिन विधायकों को हमने चुनचुन के भीजा था सिवा के लिए उन्होंने परदेश की जो सिर्ष सुखविंदर सिंग सुख्व की सरकार है उसको अस्थिर करने का कूप प्रयास किया कॉंग्रेस के परदेश सचिव देशराज गौतम ने परदेश के छे विधान सभा क्षेत्रों में होने वाले उपचुनाव के लिए पुरव विधायकों को दोशी ठहराया है देशराज गौतम ने कहा कि इनी विधायकों ने परदेश सरकार को अस्थिर करने का परियास किया है। उन्होंने कहा कि लोकसभा के आमचुनाव के साथ होने वाले विधानसभा के उपचुनावों में कॉंग्रेस जीत दर्च करेगी। गातव ने कहा कि कुटलेहड विधानसभग शेत्र में कॉंग्रेस पूरी तरह से एक जुठ है और सभी नेता वा कारेकरता पार्टी की जीत के लिए कारे करेंगे रही है और अब मैं पर्देश सची भी मचल पर्देश कांग्रस कमेट्टी के पद पर हूँ मुझे गवर्मेंट आफ इंडिया में यूपीस गवर्मेंट में खादी ग्राम दो गए उतरी जोन का चेर्मेंड के रूप में उझे काम करने का मौका मिला कुटलेड में पार्टी ससकत है मजबूत है कार्या करता जो है वो मजबूत है और ये जो उप चुनाव हो रहा है क्योंकि ये चुनाव जो है ये चुनाव होना नहीं था लेकिन हमारे जिन बिधायकों को हमने चुन्चुन के भीजा था सिवा के लिए उन्होंने जो है पर प्रतिनिती चुनके जाते हैं लेकिन उन्हों ने जो आयोग्या हुए है तो अब जो उपचुना हो रहा है इसमें फिर हम कॉंग्रस पार्टी को जहां से जिताएंगे मैंने भी कॉंग्रस पार्टी की दावदेर की है शोबित गौतम हिमाचल प्रदेश युवा कॉंग्रस का जनर सेक्रेटरी है और बीडी सी मेंबर भी है चुना हुआ है हम ये कह रहे हैं कि अगर बीडी सी का चुनाओ हारे हुए को लोग कुटलेड की जनता बिधायक बना सकती है तो ये तो बीडी सी का चुनाओ जिता पड़ा लिखा है अगर नए आदमी के ओपर खेल खेलना है तो शोबित गौतम और अगर हमें अजमाना है पार्टी ने तो हम पार्टी को सीर्जित करके देंगे हमने लंबे समयदक पार्टी की सिवा की है और अगर पार्टी किसी और को उमीद बार मनाती है तो भी हम पार झाल जो जो सकता है झाल एमकोट करS एक प्राइब कर सकता है